आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone यहाँ पर prime number के problem दिया है हम उसको solve परेंगे यहाँ पर दिया है यह P is a prime number and P divides A B that is P divides A B where A and B are integers then यहाँ पर तीन options दिये हैं हम पहले देखेंगे अगर P divides A B देखेंगे हम किसको बोल सकते हैं यहाँ पर यह तीनों को देखेंगे फिर इसको solve करेंगे पहले हम देख लिएते कि P का value क्या दिया है P यहाँ पर prime number है तो prime number कैसे define होता है किसी भी number को हम prime number कहेंगे कि इसका एक ही factorization possible और वो है 1 multiplied by P और किसी भी form ने मतलब हो यहाँ पर आगर रजूम कर लिया कि इसको A multiplied by B form में लिखना है हमें तो यहाँ पर एक number को A या फिर B दोनों में से किसी भी एक number को one होना है और दूसरा number को P होना है इसको और किसी भी factorization से हम express नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पर दिया है इसको A B लेके इसको C D ले दे दे क्योंकि A B यहाँ पर mentioned है तो confusion हो जाएगा यहाँ पर इसको C multiplied by D करते थे अब यहाँ पर क्या दिया है P divided by D मतलब क्या है यहाँ पर दोनों का multiplication है A multiplied by D और इसको P divided करता है P का कोई factorization possible नहीं है तो इसका मतलब होगा P आइदर इसको divide करेगा या फिर P इसको divide करेगा अगर दोनों को divide नहीं करेगा तो हम इसको express कर सकते है A is equal to P R plus C इसको X ले लिखे है P R plus X और B को हम लिख सकते है कि P से divide कर दे तो हमें भीने का इसको R1 ले लिखे है R2 इसको भी X1 ले लिखे है X2 अब इन दोनों का multiplication लेंगे तो हमें X1 multiplied by X2 मिलेगा जो कि P से divide नहीं हो सकता तो यहाँ पर अगर हम यह contradiction आजाए कि हमने अगर ले लिया कि A को भी divide नहीं कर दा है B को भी divide नहीं कर दा है यहाँ पर दिखा दे कि P A को भी divide नहीं कर दा है P B को भी divide नहीं कर दा है तो यहाँ पर हो जाएगा P A B को divide नहीं करे पर यहां पर क्योंकि मेंचन दे P, A, B को डिवाइट कर गा है, इसलिए भूल सकते हैं कि आइदर P, A को डिवाइट करेगा या पर P, B को डिवाइट करेगा इसका करेक्ट अप्शन हो जाएगा अप्शन 1 Thank you